बिहार में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर सीएम नीतीश के बयान पर राजनीति शुरू हो गई है। राजद नेता विजय प्रकाश ने कहा कि बीजेपी नीतीश कुमार को चारों तरफ से घेरने में लगी है। बीजेपी जदयू को तिरालीस सीटों में तेरह सीट पर लाकर ही छोड़ेगी। बिहार के पूर्व मंत्री ने कहा कि अभी भी समय है नीतीश कुमार तेजस्वी का राज तिलक कर देश की राजनीति करें। सीएम नीतीश के इस बयान पर कांग्रेस ने एनडीए पर निशाना साधा है। निशाना साधते हुए कांग्रेस के प्रवक्ता राजेश राठौर ने कहा कि नीतीश कुमार अब निरीह प्राणी हो गए हैं। मंत्रिमंडल विस्तार के लिए आरएसएस और बीजेपी के आदेश का इंतजार कर रहे हैं। नीतीश कुमार को एक बार फिर अंतरात्मा जगाए और सीएम पद से इस्तीफा दें। बता दें कि बीते 16 नवंबर को नीतीश कुमार की अगुवाई में एनडीए सरकार का गठन होने के बाद से ही लगातार मंत्रिपरिषद विस्तार को लेकर कयासबाजियों का दौर जारी है। मंत्रिपरिषद विस्तार को लेकर जारी कयास पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने विराम लगा दिया है। मुख्यमंत्री ने मीडिया से बातचीत में कहा कि भाजपा की ओर से अभी ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं आया है। भारतीय जनता पार्टी को जब लगेगा मंत्रिपरिषद विस्तार के लिए तभी इस पर बात होगी, अभी कोई बात नहीं हुई है। सीएम नीतीश के इस बयान के बाद से ही बिहार की सियासत गर्म हो गई है, जहां राजद कांग्रेस ने सीएम के बयान को लेकर जेडीयू और बीजेपी के रिश्ते पर निशाना साधा है। वहीं बीजेपी ने इसे सीएम नीतीश का विशेषाधिकार बताया है। दूसरी ओर बीजेपी ने इस मसले को लेकर सफाई दी है। पार्टी के प्रवक्ता संजय टाइगर ने कहा है कि ये मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है और इसके साथ बैठकर तय कर लिया जाएगा। बता दें कि बीते 16 नवंबर को नीतीश कुमार समेत जदयू के छह दोनों उप मुख्यमंत्रियों समेत भाजपा के सात और हम वीआईपी के एक एक नेता ने मंत्री पद की शपथ ली थी। इसके बाद से ही लगातार मंत्रिपरिषद के विस्तार की कयासबाजी हो रही है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।